नमस्कार विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर नवल किशोर, सहायक आचार्य हिंदी, आप सभी का ऑनलाइन क्लास में एक बार पुनः स्वागत करता हूँ। विद्यार्थियों, हम बीए द्वितीय वर्ष का हिंदी साहित्य का जो द्वितीय प्रश्न पत्र है उसकी पंचम इकाई के अंतर्गत छायावाद के बारे में चर्चा कर रहे थे। हमने हमारे पिछले कालांश में छायावाद का अर्थ और उसकी परिभाषा के बारे में जानने का प्रयास किया। आज हम छायावादी काव्य की जो प्रमुख विशेषता है उसके बारे में अध्ययन करेंगे, चिंतन करेंगे। छायावादी काव्य की हम प्रमुख विशेषताओं को विद्यार्थियों यदि बिंदुवार देखें तो अलग-अलग बिंदुओं में हम हम उन्हें बांटकर इस प्रकार से अभिव्यक्त कर सकते हैं। पहला जो बिंदु या विशेषता है कवि चतुष्टय, अर्थात छायावादी काव्य के चार प्रमुख स्तंभ या कवि माने गए हैं और उन चारों कवियों के नाम और उनकी मुख्य मुख्य जो रचनाएं हैं उनका विवरण इस प्रकार से है। पहले कवि हैं जयशंकर प्रसाद, और जो प्रसाद की प्रमुख रचना है उनमें आंसू, झरना, लहर और कामायनी प्रसिद्ध हैं। अगले कवि हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जो निराला के नाम से प्रसिद्ध हैं। उनकी प्रमुख रचनाओं में अनामिका, परिमल, गीतिका, तुलसीदास, अपरा आदि प्रमुख हैं। अगले कवि हैं सुमित्रा नंदन पंत, और पंत की रचनाओं में वीणा, पल्लव, गुंजन, ग्रंथि आदि प्रमुख हैं। अगले कवि या कवयित्री जिसे कहते हैं वे हैं महादेवी वर्मा, और महादेवी वर्मा की जो रचनाएं हैं उनमें निहार, रश्मि, नीरजा, सांध्य गीत, दीपशिखा आदि प्रमुख हैं। अगली विशेषता देखें तो वह है प्रेम व सौंदर्य चित्रण। छायावादी कवि जो हैं मूलतः प्रेम एवं सौंदर्य के कवि हैं। प्रसाद ने कामायनी में श्रद्धा के सौंदर्य का चित्रण निम्न पंक्तियों में करते हुए कहा है कि नील परिधान बीच सुकुमार, खुल रहा मृदुल अध खुला अंग, खिला हो ज्यों बिजली का फूल, मेघ बन बीच गुलाबी रंग। इस प्रकार से इनके सौंदर्य विधान में स्थूलता एवं मांसलता के स्थान पर सूक्ष्मता एवं वायवीयता के दर्शन हमें होते हैं।
अगली विशेषता देखें तो वह है श्रृंगार का मनोरम चित्रण। छायावादी काव्य द्विवेदी युग की प्रतिक्रिया से उद्भूत हुआ था। अतः द्विवेदी युग में श्रृंगार पर जो अंकुश था वह छायावाद में समाप्त हो गया और इन्होंने श्रृंगार का मनोरम चित्रण अपने काव्य में किया है। पंत की निम्न पंक्तियों में प्रिया के लावण्य से उद्भूत आकर्षण का उल्लेख किया गया है और पंत उल्लेख करते हुए कहते हैं, तुम में जो लावण्य मधुरिमा जो असीम सम्मोहन, तुम में जो लावण्य मधुरिमा जो असीम सम्मोहन, तुम पर प्राण निछावर करने पागल हो उठता मन। अगली विशेषता देखें तो हम कह सकते हैं कि अगली विशेषता के रूप में वियोग व विरह का जो वर्णन है वह भी इनके काव्य में हमें दिखाई देता है। छायावादी काव्य में वियोग एवं विरह वेदना का निरूपण भी प्रभूत मात्रा में दिखाई देता है। आंसू प्रसाद का विरह काव्य है जिसके छंदों में विरह वेदना की मार्मिक अभिव्यक्ति हमें दिखाई देता है, दिखाई देती है। स्वयं प्रसाद वर्णन करते हुए कहते हैं कि झंझा झकोर गर्जन था, बिजली थी नीरद माला। झंझा झकोर गर्जन था, बिजली थी नीरद माला, पाकर इस शून्य हृदय को सबने आ घेरा डाला। अगले विशेषता के रूप में हम कह सकते हैं कि अगला बिंदु है नारी के उदात्त रूप का वर्णन। छायावादी कवियों ने नारी को उदात्त रूप प्रदान करते हुए उसे पुरुष की प्रेरक शक्ति के रूप में स्वीकार किया है। नारी जो है वह दया, क्षमा, करुणा और प्रेम जैसे गुणों से संपन्न और वह श्रद्धा की पात्र है। तभी तो कवि कहता है, नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नग पग तल में, पीयूष स्रोत सी बहा करो जीवन के सुंदर समतल में। अगली विशेषता है रहस्यवाद। छायावादी काव्य की एक प्रमुख प्रवृत्ति है रहस्यवाद। पंत की मौन निमंत्रण कविता में रहस्यवाद की अभिव्यक्ति है।
अत्यंत मनोरम ढंग से उन्होंने रहस्यवाद की अभिव्यक्ति यहाँ पर की है, जहाँ कवि को प्रकृति के उपादानों में उस अज्ञात सत्ता के मौन निमंत्रण का आभास होता है। तभी तो पंत कहते हैं कि न जाने कौन अय द्युतिमान, जान मुझको अबोध अनजान। न जाने कौन अय द्युतिमान, जान मुझको अबोध अनजान, सुझाते हो तुम पथ अनजान, फूंक देते छिद्रों में गान। इसी प्रकार से निराला की तुम और मैं कविता तथा महादेवी जी का जो संपूर्ण काव्य है वह रहस्यवादी भावनाओं से ओतप्रोत है। अगली विशेषता को देखें तो वह है प्रकृति का मनोरम चित्रण। छायावादी कवियों ने प्रकृति की मनोरम छटा अंकित की है। पंत को तो प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है और उन्होंने प्रकृति का चित्रण उद्दीपन रूप में ही अधिक किया है। वे प्रकृति सौंदर्य को नारी सौंदर्य से भी श्रेष्ठ मानते हैं और ऐसा बताते हुए कहते हैं कि छोड़ द्रुमों की मृदु छाया, तोड़ प्रकृति से भी माया, बाले तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन। अगली जो विशेषता है वह है वेदना व दुख का प्राधान्य। छायावादी काव्य में हम देखें तो विद्यार्थियों, दुख और वेदना की जो अभिव्यक्ति है वह प्रमुखता से हुई है। महादेवी वर्मा तो वेदना की ही कवयित्री है। वे अपने जीवन की तुलना नीर भरी बदली से करती है और नीर भरी बदली से अपने जीवन की तुलना करते हुए वे लिखती हैं, मैं नीर भरी दुख की बदली, विस्तृत नभ का कोई कोना, मेरा न कभी अपना होना, परिचय इतना इतिहास यहीं, उमड़ी कलती मिट आ चली। अगली विशेषता के रूप में हम कह सकते हैं राष्ट्रीयता की भावना। तो विद्यार्थियों, यह वो समय था जब देश में स्वतंत्रता का आंदोलन अपने चरम पर था और जो लोग थे वो परतंत्रता की बेड़ियों को सहते सहते परेशान हो चुके थे। उनमें स्वतंत्रता की चेतना है वह उद्वेलित हो रही थी। तो छायावादी कवियों में हम कह सकते हैं कि राष्ट्रीयता की भावना भी विद्यमान थी। भारत के अतीत गौरव के चित्र हैं, वे उनकी रचनाओं में उपलब्ध या विद्यमान हैं। जैसे कि जयशंकर प्रसाद अपनी रचना में कहते हैं कि अरुण यह मधुमय देश हमारा, अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहाँ पहुँच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। इस प्रकार से अपनी कविताओं के द्वारा राष्ट्र गौरव और प्राचीन जो हमारा भारत है, राष्ट्र है, उसका गौरवशाली इतिहास बताने का भी प्रयास इन कवियों ने किया है। अगली विशेषता है विषय वस्तु व शिल्प। छायावादी काव्य विषय वस्तु और शिल्प विधान दोनों ही दृष्टियों से देखें तो नवीन है। लाक्षणिक भाषा, प्रतीकात्मक शैली, नवीन अलंकार विधान, मुक्तक गीति शैली, उपचार वक्रता आदि के कारण इस काव्य धारा का शिल्प बेजोड़ बन गया है। इन कवियों ने खड़ी बोली हिंदी को सुकुमार, ललित एवं मधुर बनाकर उसे काव्य भाषा के रूप में उपयुक्त बना दिया। संक्षेप में यह कहा जा सकता है कि छायावाद हिंदी काव्य का गौरवपूर्ण अध्याय है। इसी के साथ आज का कालांश यहीं समाप्त करते हैं। आप सभी का बहुत बहुत आभार और धन्यवाद।